नंबर दो, एक तो ये कि Walidain तरबियत नहीं देते, सिखाते नहीं, और बच्चे बड़े हो जाते हैं, स्कूल का सब सिखाते, जैक एंड जिल भी बताते उनको, ए बी सी डी भी बताते, लेकिन दीनियात उनको नहीं सिखाते। पढ़ रहा पढ़ रहा और दसवीं की पढ़ाई बहुत टेंशन में है, हाँ टाइम ही नहीं मिलता, स्कूल से आता तो वैसे ही जो है थक के सो जाता, फिर नमाज भी छोड़ देता तो भी चलते, कितना रहम करती माँ उसके ऊपर कि नहीं उठाना उसको नींद में से, बहुत थक के स्कूल से आया और आके आते ही बिस्तर जो है बैग उधर फेंका और जूते भी नहीं निकाला, औंधा जाके सो गया बिस्तर के ऊपर। देख के बिल्कुल हाँ उसके ममता उभर आती उसकी, उसको नहीं उठाना, जाने दो, सो गई। बेटी भी वैसे ही, इतना बोझ उठा के आए हैं बैग लेके सो गए, नहीं सिखाते उनको। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह करते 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 वक्त निकल जाता है। कभी दीनी दुरुस्त में नहीं लाएंगे, कभी उनको खुद घर पे नहीं पढ़ाएंगे, कभी उनके साथ बैठ के दीन की कुछ बात नहीं करेंगे, कुछ शेयर नहीं करेंगे। व्हाट्सएप पे पूरी दुनिया में इस्लाम का डंका पीटने वाले ये लोग, घर वालों के साथ बैठ के बात करने के लिए इनके पास टाइम नहीं है। घर वालों को, औलाद को भी, बच्चों को दीन सिखाने के लिए टाइम नहीं। बाज़ माँ बाप ऐसे होते हैं, लेकिन डिबेट रात भर, अभी नमाज को जा रहा मैं आके बची हुई डिबेट करेंगे, आएंगे ना सब साथी लोग, हाँ डिबेट ग्रुप में चल रही वो कौन सी, रफ़ुल यदैन के ऊपर। बच्चा नमाज पढ़ रहा कि नहीं पढ़ रहा मालूम है तुझको, बीवी नमाज पढ़ी कि नहीं पढ़ी मालूम है नहीं, लेकिन डिबेट में रहेगा, रफ़ुल यदैन पे, आमीन बिल जहर पे डिबेट कर रहा उसके ऊपर। लेकिन घर वाले नमाज पढ़े कि नहीं पढ़े, रफ़ुल यदैन के बगैर, रफ़ुल यदैन के साथ, हाथ काबा, वो नमाज ही नहीं पढ़े। तो ये अगर हाल होगा Walidain का, बाप का ख़ास करके और माँ का भी, तो कैसा होगा? तो तालीम नहीं देते। बाज़ औक़ात ख़ुद उनका मामला ऐसा होता है, उनका उसवा गलत होता है। बच्चे क्यों बिगड़ते हैं? माँ बाप का उसवा गलत है। माँ बाप आपस में गाली गलोच करते, जब भी ज़रा सा मामला बिगड़ गया, झगड़ा हुआ, झूठ बोलते, ख़ियानत करते, रिश्तेदारों की गीबतें करते, और आम दिनों में तो बच्चे को बोलते नमाज़ पढ़ते जा बराबर, खुद भी पढ़ते, लेकिन अगर इंडिया का और पड़ोस का क्रिकेट का मैच हो तो उस दिन अल्लाह की तरफ से नमाज माफ़ होती है और जमा करने की गुंजाइश पैदा हो जाती है। हाँ नहीं बोले बहुत इंपॉर्टेंट मैच है, बहुत इंपॉर्टेंट मैच है। फुटबॉल का शौकीन कोई होगा, कोई क्रिकेट का शौकीन होगा, तो आप देखिए उसके ऊपर बैठा रहेगा। बीवी बोलेगी किचन में से, अजी अजान हो रही ना, हाँ हाँ जा रहा जा रहा, अखीर तक हाँ अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह जब तक नहीं बोलता घर से निकलता नहीं है। और मैच चल रहा है अगर, तो क्या बोलता, आवाज़ बंद करो, बगैर आवाज़ के मैच देखेगा ही, लेकिन देखेगा मर जाएगा लेकिन छोड़ के नहीं जाएगा वो। बच्चा देख रहा है, हाँ अब्बू की चाहत की भी कुछ चीज़ है, मेरा कार्टून नहीं देखने देते लेकिन क्रिकेट बराबर देखते हैं।
तो अब अगर वो ये देखेगा या बेटी ये देखेगी कि माँ पर्दा पर्दा तो बहुत करती, लेकिन करीबी रिश्तेदार जब आते हैं तो महरम गैर महरम का फ़र्क ख़त्म कर देती, तो आप बताइए बच्ची कैसा बोलेगी, मैं अपने कज़िन से क्यों फिर पर्दा करूं? आप अपने जो रिश्तेदार हैं, नहीं बेटे हम लोग बचपन में साथ में खेलते थे, अब साथ में बड़े हुए, हाँ लेकिन पर्दा तो है ना, पर्दा है, पर्दे में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। आपकी फ़लसफ़ियाना तफसील, तफसीर, एक्सप्लेनेशन, फुटनोट्स, कमेंट्स नहीं चलते। तो अगर इनका उसवा गलत होगा, बच्चे कहाँ से सीखेंगे? बच्चे माँ बाप से सीखते हैं और बच्चे माँ बाप को देख के जुर्रत उनमें पैदा हो जाती है। आप भी तोड़ते कानून, आज नहीं बोलेगा छोटा है, थोड़ा बड़ा होगा ना, नमाज को गया था नहीं गया था, जा रहा इंशाअल्लाह कल से पढ़ूंगा। बदतमीज़ कहीं का नमाज छोड़ता, आप भी तो छोड़ते, आप भी पहले खुद पढ़ो, आप ऐसे बोलता हो, उसका वॉल्यूम डाउन होगा लेकिन स्टेटमेंट्स एकदम क्या होंगे, एकदम परफेक्ट होंगे, कोई ग्रामर की मिस्टेक नहीं करेगा वो। बोलता हो, उसमें बिगाड़ क्यों आता? क्योंकि उसवा माँ बाप का गलत होता है, माँ बाप का उसवा गलत होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुल्लु इंसान तलिदुहु उम्मुहु अलल फितरा, हर इंसान उसकी माँ उसे फितरत पर जन्म देती है। व अबवाहु बाद युहव्विदानिही व युनस्सिरानिही व युमज्जिसानिही, फिर बाद में उसके माँ बाप उसको या तो यहूदी या तो नसरानी या तो मजूसी बना देते हैं। फ़इन काना मुस्लिमैन फ़मुस्लिम, हाँ अगर माँ बाप खुद मुस्लिम हों तो बच्चा भी मुस्लिम होता है। मुस्लिम होना क्या खाली एनआरसी में मुस्लिम होना है, हाँ आधार कार्ड में मुस्लिम होना है, इलेक्शन कार्ड में मुस्लिम होना है? नहीं, मुस्लिम होना का मतलब वाकई मुस्लिम होना, कि जब माँ बाप मुस्लिम होते हैं यानी अल्लाह के फर्मा बरदार होते हैं तो बच्चा भी अल्लाह का फर्मा बरदार होता है। बच्चे अल्लाह के नाफर, माँ बाप अगर नाफरमान हो अल्लाह के और ये उम्मीद करें बच्चों से कि तुम फर्मा बरदार बन जाओ, नहीं होता ऐसा, प्रैक्टिकली नहीं होता है। तमन्ना ठीक है बच्चों के दीनदार बनने की, खुद भी बन। इसीलिए अल्लाह ताला ने ईमान वालों की दुआ सिखाई। क्या दुआ करते हो लोग? अल्लाह हमारा नहीं सही, कम से कम हमारी औलाद को दीनदार बना, ऐसी दुआ नहीं करते। क्या दुआ करते हो लोग? वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत अयुन। ख़त्म नहीं, अब मेन क्लॉज बाकी है उसमें, वजअलना लिल मुत्तकीना इमामा।
अल्लाह हमको, वो दुआ करते हैं अल्लाह से, नेक बंदे इबादुर रहमान। क्या दुआ करते हैं? ऐ हमारे रब, हमें अपनी बीवियों और हमारी औलाद के ज़रिए आँखों की ठंडक नसीब फरमा। उनको देख कर कि वो अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी कर रहे हैं, हमारी आंखें तो उनकी दीनदारी को देख कर ठंडी कर। और आगे वजअलना लिल मुत्तकीन इमामा, और हमको अल्लाह तो हमको मुत्तकीन का इमाम बना, हमें परहेज़गारों के लिए नमूना बना, हमको आम लोगों से भी ज़्यादा मुत्तकी बना, इतना मुत्तकी कि हमको हमारी दीनदारी देखकर लोग दीनदार बने, ऐसा हमको बना। ये नहीं कि हमारे बीवी बच्चों को अच्छा बना, हमको अपनी रहमत से जन्नत में दाखिल कर, ऐसा नहीं, हमको भी मुत्तकी बना, उनको भी दीनदार बना और हमको भी। तो ये मिजाज हमारा कहाँ है? घर में हम क्या बोलते हैं? मेरा अमल मत देख, सिगरेट हाथ में है, बेटे के बारे में मालूम पड़ा सिगरेट पी रहा था, फलाने देखा दोस्तों के साथ फू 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 कर रहा था बाहर, जल्दी जल्दी पिया, आता भी नहीं पीने, तो एक्सपेरिमेंटिंग कर रहा था और देखा फलां चाचा ने, ये टीचर ने देखा उसको कि ये लोग जाके जो है हाँ टॉयलेट के पास जाके छुप के वहाँ सिगरेट पी रहे थे, मालूम है। अब बताया, अब बोले सिगरेट पीता, चुप बैठा, लेकिन बेटा दिल में क्या सोच रहा, खुद पीते बता, सिगरेट पीना अच्छी बात नहीं है, आप क्यों पीते फिर, आप क्यों पीते, आप भी तो पीते, मेरा अमल मत देख, मैं जो बोल रहा हूं देख, नहीं चलता ऐसा अब्बा, आपका अमल कैसा नहीं देखूंगे, आपकी बात कान में जाती, आपका अमल आंख में देखने की चीज आपका क्या है, बात देखते आपकी नहीं, आपका अमल बड़ी तकरीर है। तो इंसान खुद गुनाह करता है और औलाद को उससे मना करता है, कैसा होगा? तो बुरा उसवा जो है ये भी बच्चों को बिगाड़ता।